Hello Everyone, स्वागत है आपका हमारे प्यारे से चैनल बहन्स पढ़ाई में। मैं हूँ शिखा और आज हम करेंगे अपना चैप्टर पार्टी। पार्टी वो डिचिक डिचिक वाला नहीं, Political Parties. आपका Civics पढ़ रहे हो ना तो पॉलिटिकल तो इसमें आएगा ही, ठीक है। Political Parties तो वैसे बच्चा बच्चा भी जानते हो, हो गए हैं ना, मतलब बहुत पहले से ही पढ़ते आ रहे हैं, डेली न्यूज़ में यही चलते हैं, तो इनके बारे में तो सभी जानते होंगे, राइट। अच्छा, आपसे अगर मैं पूछूं कि आप किसी पॉलिटिकल पार्टी का नाम जानते हो तो टेंथ क्लास के बच्चे हो तो बता ही दोगे, है ना। कमेंट सेक्शन में इसी बात पे बता दो मुझे कि कौन-कौन सी Political Parties के नाम आपने सुने हैं, है ना, तो ये सब आप बताना, ओके। और ये जो नोट्स है वो मैंने लिए हैं इनोवेटिव ज्ञान वेबसाइट से, जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके डीएम कर सक-, अ, डीएम कर देना, I will reply as soon as possible, ठीक है। तो Political Parties के नाम तो आपने कमेंट सेक्शन में I hope बता ही दिए होंगे। अब वो होती क्या है, देखो ये पार्टी क्या होती है, एक मतलब ग्रुप ऑफ पीपल, बहुत सारे लोग मिल जाते हैं, ग्रुप एक झुंड बना लेते हैं ना, साथ साथ आ जाते हैं, इलेक्शन लड़ते हैं, हमें वोट दो हमें वोट दो, रैली निकालते हैं। क्यों? ताकि उनको वोटिंग मिले और वो अपनी सरकार बना सके, अपनी गवर्नमेंट बना सके। और गवर्नमेंट बना के वो क्या करेंगे, हम जैसे लोगों के लिए वो पॉलिसीज लेके आएँगे, लॉज लेके आएँगे, हमारी, अ, वेलफेयर के लिए, हमारे थोड़े से भलाई के लिए वो काफ़ी सारे चेंजेस लेके आएँगे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, है ना। तो ये होती है political party, a group of people come together who contest election and hold power in the government. Easy. अच्छा, पॉलिटिकल पार्टी में ना तीन टाइप के लोग होते हैं या फिर तीन कंपोनेंट्स होते हैं बेसिकली। एक तो जो पार्टी के लीडर होते हैं, है ना, पार्टी के लीडर जो टॉप पोजीशन होती है। उसके बाद पार्टी के एक्टिव मेंबर्स, अब लीडर के साथ साथ थोड़े बहुत एक्टिव मेंबर्स भी होंगे, है ना। और उसके बाद उसके नीचे, अ, जो पार्टी को फॉलो करते हैं वो होंगे फॉलोअर्स, है ना, मतलब उनके चाहने वाले। अब जैसे कोई भी एक महान, अ, पर्सनालिटी होती है उनके भी तो फॉलोअर्स होते हैं, है ना, और तो वही वाली है। तो ये तीन कंपोनेंट हो गए। सबसे पहले आते हैं लीडर, उसके बाद आते हैं एक्टिव मेंबर पार्टी के, उसके बाद आते हैं पूरे, अ, जो फॉलोअर्स होते हैं वो सब, ठीक है। अब पार्टीशन का क्या मतलब होता है? अब पार्टीशन का क्या मतलब होता है, ये एक ऐसा इंसान होता है जो अपनी, ये एक ऐसा इंसान होता है जो अपनी पार्टी के साथ हमेशा से ही जुड़ के रहा है, कनेक्ट रहा है। और जैसे मान लो कोई भी अगर कोई इशू हो जाता है तो वो अपनी पार्टी की ही साइड लेता है, चाहे वो उसकी पार्टी सही हो या गलत हो, वो हमेशा अपनी पार्टी पे स्टिक रहता है। वो कभी भी उस वो कभी भी उस इशू का बैलेंस्ड व्यू नहीं बना पाता कि भाई, अ, ये वाल, ये चीज़ सही है, ये चीज़ गलत है, I am not with my party और I am with my party, ठीक है। So partisan is the one who strongly focus to his और हर पार्टी, और वो कभी बैलेंस्ड व्यू नहीं दे पाते हैं किसी भी मुद्दे को लेकर, ठीक है। अब Political Parties का क्या-क्या फंक्शन होती है वो, या फिर वो क्या-क्या काम कर सकती है, बताओ।
आप थोड़ा सोच के बताओ पॉलिटिकल पार्टी क्या करती है, क्या चीज़ आ रही है आपके दिमाग में? एक तो आप यही बोलोगे कि कंटेस्ट करती है इलेक्शन, है ना, उसके बाद गवर्नमेंट बनाती है, उसके बाद और क्या बता सकते हो आप मुझे? गवर्नमेंट बनाती है, इलेक्शन कंटेस्ट करती है और इलेक्शन के टाइम पे जिन्होंने वादे किए थे उनको पूरा करती है, लोगों के लिए वेलफेयर के लिए पॉलिसीज़ वगैरह बनाती है, है ना, और उसके बाद और भी बहुत सारे लॉज बनाती है, गवर्नमेंट चलाती है। ओपोजिशन का भी रोल प्ले करती है। ओपोजिशन आपको पता ही होता है क्या होगा कि जो पार्टी जीत जाती है उसको तो हम रूलिंग पार्टी कहते हैं, लेकिन जो पार्टी हार जाती है तो एज अ अपोजिशन एक्ट करती है, ठीक है, अपोजिशन का भी रोल प्ले करती है। और जो उन्होंने गोल्स प्लान किए थे कि हम इस गोल पे काम करेंगे तो उनके लिए मूवमेंट भी करती है, लॉन्च वेलफेयर स्कीम भी इंट्रोड्यूस करती है, पब्लिक ओपिनियन भी शेप करती है कि अगर बहुत सारे लोगों की सोच बदलनी हो तो वो पॉलिटिकल पार्टी वो काम करती है, है ना। अब अपोजिशन पार्टी कौन सी होती है? देखो दो टाइप की पार्टी, अब ऐसा तो है नहीं कि हमारे इंडिया में सिंगल पार्टी सिस्टम हो कि सिर्फ एक ही पार्टी हमेशा से जीतती आ रही है वही रूल करती आ रही है, ऐसा तो है नहीं। हमारे इंडिया में 750 से भी ज़्यादा पार्टीज रजिस्टर है, पॉलिटिकल पार्टीज, ठीक है। तो इतनी सारी पॉलिटिकल पार्टीज है और जब भी हर चार पाँच साल में जब भी चुनाव होते हैं तो कितनी सारी पार्टीज जो है वो लड़ती हैं चुनाव के लिए, है ना। अब 2024 में भी आगे चुनाव होंगे तो बहुत सारी पार्टीज आपस में कंटेस्ट करेंगी इलेक्शन के लिए, है ना। तो अब यहाँ पर ऐसा तो है नहीं कि सारी पार्टीज जीतेंगी, जिस भी पार्टी को सबसे ज़्यादा वोट मिलेगी वही रूलिंग पार्टी बनेगी, लेकिन कोई एक ऐसी पार्टी भी होती है जो हार जाती है, है ना, जो ज़्यादा वोट से हार जाती है वो अपोजिशन पार्टी बन जाती है बेसिकली, ठीक है। तो अब अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज का क्या रोल होता है, क्या फंक्शन होता है, वो देखो, ये इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लेना, दिस इज इंपॉर्टेंट, है ना। सो, यहाँ पर क्या होता है, मेन फंक्शन होता है अपोजिशन पार्टी का कि वो रूलिंग पार्टी पे ना नजर बनाए रखें, ठीक है। नजर क्यों? कि उनको बताए कि तुमने जो जो मतलब कि वो रूलिंग पार्टी को ये एहसास दिलाती रहे कि तुम्हें काम ढंग से करना है, हम तुम पे नजर रखे हुए हैं, है ना। और जो तुमने इलेक्शन के टाइम पे प्रोमिसेस किए थे लोगों को, तो वो उसको पूरा करो, ठीक है। तो एक टाइप का प्रेशर रखते हैं रूलिंग पार्टी पे, है ना, ताकि रूलिंग पार्टी अपनी पावर का मिसयूज ना कर सके। नेक्स्ट इज, जैसे हमारा जो लेजिस्लेचर होता है, लेजिस्लेचर क्या होता है, गवर्निंग बॉडी जो रूल्स, पॉलिसीज, लॉज बनाती है। और हमारे देश का लेजिस्लेचर कौन सा है, पार्लियामेंट है, है ना। तो पार्लियामेंट में दो हाउस होते हैं, कौन से, राज्यसभा और लोकसभा, इतनी बात आपको पता है। तो उन राज्य लोकसभा में भी अपोजिशन पार्टी का बहुत बड़ा रोल होता है। कैसे? कोई भी अगर हमारे पार्लियामेंट में बिल पास होना होता है, कोई रूल पास होना होता है या फिर कोई लॉ पास होना होता है, तो अपोजिशन पार्टी की सहमति उसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, है ना। अब जैसे इंडिया में डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी मतलब ऐसी सरकार जो लोग बाग खुद चुनते हैं अपनी पसंद से, है ना। अब हमारे इंडिया में डेमोक्रेसी है तो ज़रूरी तो है नहीं कि सभी, मतलब जो जीतती है पार्टी वो पूरे इंडिया में जीते, हर स्टेट में जीते, ऐसे तो है नहीं। जैसे मान लो अभी जो हमारी रूलिंग पार्टी है वो पूरे इंडिया में थोड़े ना जीती हुई है, बहुत सारे ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पर वो रूलिंग पार्टी अभी नहीं जीती हुई है ना, वहाँ पर वो है ही नहीं। तो जिन एरियाज में या फिर जिन स्टेट्स में रूलिंग पार्टी नहीं जीत पाती है वहाँ पर कौन रूल करता है? अपोजिशन पार्टी रूल करती है, ठीक है। तो that's why opposition party is also important to have an eye over the ruling party, to make ruling party function properly, to make, uh, uh, ruling party, uh, forceable to fulfill their promises that they did while the electoral campaign, or they are equally important to pass the bill, uh, in the house of the legislature, और उसके बाद they, uh, also hold the power in the areas where ruling party didn't win. तो इस तरीके से आप अपनी लैंग्वेज में भी बन, अ, बना सकते हो अपने पॉइंट्स को, एक चीज़ अगर समझ में आ जाती है तो, ठीक है। अच्छा, आप ज़रूरी नहीं है कि एसएसटी में सिर्फ, अ, मतलब यही बुकिश लैंग्वेज रटो, जितनी ज़्यादा करंट अफेयर्स ऐड कर सकते हो वो सब भी, मतलब मैं ये नहीं कह रही कि डेली न्यूज़ देखो या डेली न्यूज़पेपर देखो, कुछ ना कुछ आपको डेली का पता तो चलता ही रहता होगा कि कहाँ पे क्या चल रहा है, हल्का फुल्का कहीं से पता चले, तो वो सब चीज़ें भी आप अपने पे-, पेपर में ऐड कर सकते हो। टीचर्स पे बहुत अच्छा, अ, इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखो नेक्स्ट क्या है, Political Parties की क्या ज़रूरत है, क्या नेसेसिटी है। देखो जो आजकल की डेमोक्रेसीज हैं वो Political Parties के बिना एग्जिस्ट नहीं कर सकती। डेमोक्रेसी क्या होती है? ऐसी सरकार जो हम खुद चुनते हैं, ठीक है, वोट से, ठीक है। तो अगर Political Parties ही नहीं होंगी इतनी सारी तो हम किसको वोट देंगे? तो यही बोला हुआ है कि मॉडर्न डेमोक्रेसी जो है वो Political Parties के बिना नहीं रह सकती, इसलिए पॉलिटिकल पार्टी बहुत ज़रूरी है हमारे इंडिया के लिए। अब विदाउट पार्टी, अगर मान लो पार्टी ना हो, कोई एक सिंगल कैंडिडेट हो, तो सिंगल कैंडिडेट है वो तब तो कुछ प्रोमिसेस कर देगा कि मैं ये करूँगा मैं वो करूँगा, बाद में वो प्रोमिसेस पूरे ही नहीं कर पाएगा, है ना, पॉलिसी चेंज ही नहीं कर पाएगा, और गवर्नमेंट शायद बन भी जाए लेकिन फिर भी वो इतने अच्छे से काम नहीं करेगी, है ना, अनसर्टेनिटी होगी, कुछ ढंग से काम ही नहीं होगा। इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव जो है उन्हें आंसर देना पड़ेगा कि उन्होंने काम किया या नहीं करा, ठीक है, वो सिर्फ अपने ही एरिया को आंसर देंगे। नो वन, मतलब जैसे मान लो अगर मैं अपने एरिया की, अ, लाइक अगर मैं इंडिविजुअल ही हूँ, पार्टी नहीं है मेरी कोई, अगर मैं इंडिविजुअल जीतती हूँ तो सिर्फ मैं पू-, मैं पूरी इंडिया को आंसर नहीं दूँगी, मैं सिर्फ अपने एरिया को आंसर दूँगी। अगर एक इंसान, एक सिंगल कैंडिडेट भी अगर सिलेक्ट होता है तो, ठीक है, तो फिर पूरे इंडिया का क्या होगा, है ना। तो no one will be responsible for how country will run, कोई भी रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। अगर एक इंसान जीतता है, पूरी पार्टी नहीं जीती, तो कोई भी रिस्पॉन्सिबल होगा ही नहीं कि कैसे कंट्री चलेगी कैसे नहीं। So that's why political parties इन सब रीजंस की वजह से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हमारे इंडिया में कितनी पार्टीज हैं, अभी मैंने ऊपर पॉइंट बताया था ना कि हमारे इंडिया में 750 से भी ज़्यादा, अब तो और भी ज़्यादा हो गई होंगी, पार्टीज रजिस्टर हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया एक ऐसी <clears throat> ऑर्गेनाइजेशन है या फिर गवर्नमेंट संस्थान है जहाँ पर अगर मान लो कल को आपका भी प्लान हो पॉलिटिक्स में जाने का और आपको अपनी पार्टी बनानी है तो आपको खुद को रजिस्टर करवाना पड़ेगा पहले ईसी में, ठीक है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में। अब डेमोक्रेसी है, कोई भी इंसान अगर अपनी पार्टी बनाना चाहता है तो फ-, आराम से फ्रीली बना सकता है, लेकिन उसको सबसे पहले रजिस्टर होना पड़ेगा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से, है ना। अब यहाँ पर देखो नेक्स्ट, अ, क्वेश्चन है वो भी इंपॉर्टेंट है।
और ये इलेक्शन कमीशन से रजिस्टर होने वाला भी और सेवन फिफ्टी पार्टीज ये फिल इन द ब्लैंक्स में आ सकता है, ठीक है। तो टाइप्स ऑफ पार्टी सिस्टम, अब पूरे वर्ल्ड में कितनी सारी कंट्रीज हैं, है ना, उन सारी कंट्रीज में अलग अलग टाइप की गवर्नमेंट होती है। किसी में मोनार्की होती है, किसी में डेमोक्रेसी होती है, किसी में वन पार्टी सिस्टम होता है, किसी में डिक्टेटरशिप होती है, बहुत सारी, है ना, अलग अलग फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है। तो यहाँ पर अब उन सभी के हिसाब से पूरे वर्ल्ड को देख के हमने पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम तीन उसमें बांटा हुआ है कि हमारे यहाँ पर Political Parties तीन पार्टी सिस्टम में होती है, one party system, two party system और मल्टी पार्टी सिस्टम, ठीक है। तो वन पार्टी सिस्टम कौन सा होता है, ये देखो, one party system is basically ऐसी कंट्री जहाँ पर सिर्फ एक ही पार्टी कंट्रोल करती है पूरे और गवर्नमेंट चलाती है पूरे कंट्री को, ठीक है। फॉर एग्जांपल चाइना के पास एक ही पार्टी सिस्टम है और आपने देखा भी होगा। अब चाइना में देखो अभी जो Political Party है वो बहुत टाइम से रूल करती आ रही है, है ना। तो ये सिस्टम अच्छा नहीं है डेमोक्रेसी के लिए, क्योंकि बहुत सारी पार्टीज आती रहती है, उनको भी फेयर चांस मिलना चाहिए। अब एक ही पार्टी इतने सालों से रूल करेगी तो फिर वो नई पार्टीज को मौका नहीं मिल पाएगा, है ना। Next is two party system. Two party system तो नाम से ही समझ में आ रहा है कि एक ऐसी कंट्री जहाँ पर दो पार्टीज को चांस मिलता है, जिस भी पार्टी को सबसे ज़्यादा मेजोरिटी मिलती है वही अब पार्टी गवर्नमेंट बनाती है ना। और इसमें सिर्फ दो पार्टीज होती है और ये एक एग्जांपल बता सकते हो यू यूएसए और यूनाइटेड किंगडम्स के पास टू पार्टी सिस्टम है। और मल्टी पार्टी सिस्टम वो भी नाम से ही समझ में आ रहा है कि ऐसा पार्टी सिस्टम जहाँ पर दो या दो से ज़्यादा Political Parties जो इलेक्शन कंडक्ट करती हैं और पार आने पर वो गवर्नमेंट बनाते हैं। अब इलेक्शन मल्टी पार्टी सिस्टम में क्या होता है, मतलब इंडिया में मल्टी पार्टी सिस्टम है और यहाँ पर 750 से ज़्यादा जो पार्टीज हैं वो रजिस्टर है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में, है ना। यहाँ पर लोगों को बहुत तरह तरीके के इंटरेस्ट मिलते हैं कि हमें ये वाली पसंद है, हमें वो वाली पार्टी पसंद है, और वो अपना ओपिनियन शेप कर सकते हैं कि हम तो इसी को वोट देंगे, क्योंकि उनके पास बहुत ज़्यादा चॉइस है, है ना। नेक्स्ट इज एक टर्म आती है अलायंस और फ्रंट, ये भी आपकी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अलायंस क्या होती है, when several parties in a multi party system, multi party system में बहुत सारी पार्टीज होती हैं, जब वो सारी पार्टीज आपस में हाथ मिला लेते हैं किसी पर्पस के लिए, किसी मुद्दे के लिए, किसी काम के लिए, जैसे कि हम सारी पार्टी मिलकर इस बार इलेक्शन लड़ेंगे और अगर हम सारे जीतते हैं तो हम फिर गवर्नमेंट चलाएंगे, तो इस चीज़ को हम क्या कहते हैं, अलायंस कहते हैं या फिर फ्रंट कहते हैं, ठीक है। तो मल्टी पार्टी सिस्टम में बहुत सारी पार्टीज मतलब मिल जाते हैं ताकि वो कंटेस्ट को, ताकि वो इलेक्शन को लड़ सकें, ठीक है। अब हमने अब हमें पढ़ना है टाइप्स ऑफ Political Party. अब आप कहोगे अभी तो पढ़ा था one party system, two party system, but वो पार्टी सिस्टम के टाइप्स थे, ये सिर्फ Political Parties के टाइप्स हैं, है ना। तो जैसे डेमोक्रेसीज हैं, डेमोक्रेसी जो है वो फेडरल सिस्टम फॉलो करते हैं, फेडरल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट। अब फेडरल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट क्या होता है, देखो इंडिया में मैंने आपको बताया था कि फेडरलिज्म, फेडरल पावर होती है, तो वो क्या होता है, वर्टिकल डिवीजन ऑफ पावर, इस तरीके से, ठीक है। ऊपर कौन सी आती है, सेंट्रल या फिर यूनियन, फिर आती है फिर स्टेट, स्टेट गवर्नमेंट और फिर लोकल गवर्नमेंट। ये तीन टाइप की गवर्नमेंट होती है, ठीक है।
अब यहाँ पर इन तीन टाइप की गवर्नमेंट में आ, क्या होता है, सेंट्रल, स्टेट और लोकल गवर्नमेंट में। यहाँ पर अब देखो Political Parties जिनको रूल करना होता है इस टाइप के गवर्नमेंट स्ट्रक्चर में, वो दो टाइप की पॉलिटिकल पार्टी होती है। एक तो स्टेट पार्टी जो कि स्टेट को, एक पर्टिकुलर स्टेट को रूल करती है, और एक नेशनल पार्टी जो कि सेंट्रल, सेंट्रल ही होगी, तो वो क्या होता है, वो पूरे इंडिया को रूल करते हैं इस टाइप से, है ना। तो इंडिया में दोनों टाइप की पॉलिटिकल पार्टी भी होती है, नेशनल भी होती है और स्टेट भी होती है, बट उनको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के साथ रजिस्टर होना पड़ता है। अब स्टेट पार्टी का क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो देख लेते हैं। देखो, so legislative assembly of state समझ में आ गया कि स्टेट की अपनी एक खुद की गवर्निंग बॉडी होती है, अपनी खुद की एक लेजिस्लेटिव असेंबली होती है जो उस पर्टिकुलर स्टेट के रूल्स, लॉज, पॉलिसीज बनाते हैं, ठीक है। तो स्टेट पार्टी कौन सी होती है? एक ऐसी पार्टी जो कम से भी कम टोटल वोट, इलेक्शन हो रहे हैं, ठीक है, इलेक्शन में जितने भी वोट आते हैं उस वोट के सिक्स परसेंट जो है वो जीते to the legislative assembly of the state, मतलब इस गवर्निंग बॉडी में टोटल वोट्स के सिक्स परसेंट तो आने ही आने चाहिए इलेक्शन में, एंड साथ ही साथ win at least two seat is is recognised as a state party, और कम से भी कम दो सीट तो वो जीते ही जीते। ये होती है स्टेट पार्टी, ये भी इंपॉर्टेंट है। और नेशनल पार्टी क्या होती है? देखो, नेशनल पार्टी वो होती है जो जैसे पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट में दो चीजें होती हैं, दो हाउसेज होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा, ठीक है। Lok Sabha is the lower house of the parliament and Rajya Sabha is the upper house of the parliament, ठीक है। तो लोकसभा जो होती है वो किस काम आती है कि कोई लॉ बनाने में, पॉलिसी बनाने में, इस टाइप से। तो जो नेशनल पार्टी होती है उसको पार्लियामेंट के लोकसभा में कम से भी कम चार सीट्स तो आनी, जीतनी चाहिए, और साथ ही साथ चार स्टेट के अगर इलेक्शन हो रहे हैं तो उनमें से टोटल वोट का सिक्स परसेंट आना चाहिए। तो ये दो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होते हैं नेशनल पार्टी के भी और स्टेट पार्टी के भी। ये आपको थोड़ा सा याद करना पड़ेगा कि क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि six percent of the total votes in Lok Sabha election, है ना, और उसके बाद plus win at least four seat in the four, win at least four seats, इस तरीके से। और डिफरेंस बिटवीन बताओगे अब आप नेशनल पार्टी में और स्टेट पार्टी में। जो नेशनल पार्टी होती है वो सारे फेडरल यूनिट्स की होती है, मतलब ऑल ओवर इंडिया की होती है, और स्टेट पार्टी जो है वो सिर्फ स्टेट को रिप्रेजेंट करती है या फिर दो चार स्टेट को मिला के, जैसे फ्यू फेडरल यूनिट ओनली, या फिर तीन चार स्टेट को मिला के। और ये वही वाला एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है जो मैं आपको ऊपर बता चुकी हूँ। और उसके बाद ये इन्हें कितनी सीट जीतनी है, win at least four seat in the Lok Sabha national party को, और win at least two seat in the legislative assembly of the state को, ठीक है।
सो अब एक चीज और बतानी थी, यहाँ पर देखो, जैसे आप अभी सिक्स सेवन्थ एट्थ का <laughs> civics भूल गए होंगे, तो इसलिए मैं बता रही हूँ लेजिस्लेचर ऑफ द यूनियन का क्या मतलब होता है कि यूनियन, यूनियन यानी कि पूरी इंडिया, ठीक है, यूनियन गवर्नमेंट आपने देखा होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि पूरे इंडिया की गवर्नमेंट। तो यूनियन का लेजिस्लेचर, लेजिस्लेचर मतलब government body which make laws and policies. तो लेजिस्लेचर ऑफ यूनियन, यूनियन का क्या मतलब होता है कि ऐसी गवर्नमेंट बॉडी या फिर ऐसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन जो कि लॉज बनाए किसके लिए, पूरी इंडिया के लिए। तो वो कौन सी होती है, पार्लियामेंट होती है। पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट में क्या होता है, एक प्रेसिडेंट होते हैं, ठीक है, और दो हाउसेज होते हैं पार्लियामेंट के, राज्यसभा और लोकसभा। राज्यसभा क्या होती है, वो, वो स्टेट के राइट्स के लिए, प्रोटेक्ट के लिए, अ, आवाज उठाती है। और लोकसभा किस काम आती है कि कोई बिल पास करना है या फिर कोई लॉ पास करना है for the smooth functioning of the body, है ना। तो इस तरीके से ये चीज मैंने आपको बतानी थी। अब इंडिया में नेशनल political parties की बात करते हैं, दो पार्टीज होती है, नेशनल और स्टेट। अब हम बात करेंगे नेशनल political parties की। अब some national political parties of India, India की नेशनल पार्टीज होती हैं, स्टेट पार्टीज होती है। नेशनल पार्टीज कौन कौन सी होती है, कुछ नाम उनके जो मैं आपको स्टार्टिंग में बोल रही थी ना, मुझे तो कुछ नाम बताना, वही वाले हम पढ़ेंगे। एक तो फर्स्ट है ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस, दूसरी है बहुजन समाज पार्टी, उसके बाद तीसरी है Bharatiya Janata party BJP, communist party of India is fourth, communist party of Indian Marxist is fifth, फिर Indian National Congress is seventh और national Congress, nationalist Congress party is, uh, seventh, ठीक है। तो अब हम इन सातों के सातों को एक एक करके पढ़ेंगे। तो सबसे पहले ये थोड़ा बहुत फिल इन द ब्लैंक्स के रूप में आ जाए, लिख लो फिल इन द ब्लैंक्स, या फिर शॉर्ट नोट भी आ सकता है। आई एम नॉट सेइंग कि फिल इन द ब्लैंक्स आ रहे हैं तो सिर्फ आप एमसीक्यू वाइज ही करके जाओ, बट शॉर्ट नोट भी आ सकता है। तो ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस AITC कब फॉर्म हुई थी? फर्स्ट जनवरी 1998, ममता बनर्जी की लीडिंग, अ, लीडर, लीडरशिप में। और ये नेशनल पार्टी बनी 2016 में। पार्टी का सिंबल फूल और घास है। और कहाँ कहाँ पर है? वेस्ट बंगाल, जैसे मैंने आपको बताया था ना कि, अ, इसकी प्रेजेंस कहाँ कहाँ पर है, वेस्ट बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर और त्रिपुरा, ठीक है, ये याद हो गई। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी यानी कि बीजेपी 1980 में बनी थी। सोशियो रिलीजियस वैल्यू है इसके अंदर, ठीक है, सोशल और रिलीजियस वैल्यू। अब जब से ये बनी है तब से बीजेपी का स्ट्रॉन्ग राइवल कौन है? इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है। अब क्योंकि ये गवर्नमेंट में है तो ये लीडिंग पार्टी किसके साथ है? एनडीए के साथ, यानी कि नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस के साथ ये क्या है, लीडिंग पार्टी है, ठीक है। अब बहुजन समाज पार्टी बीएसपी जो है वो कब, अ, ये किस, मतलब इनका मेन एम क्या है कि जो इंडियन कास्ट सिस्टम है, the so called Indian caste system में जो, अ, बॉटम में आते हैं, जैसे कि ओबीसी, एससी, एसटी या फिर रिलीजियस माइनॉरिटी, ये उनके आ, उनको रिप्रेजेंट करती है बेसिकली, है ना। 1984 में आई थी काशीराम एंड मायावती दो लीडर्स के द्वारा, और इनकी जो पार्टी है उनका मुँह मेन टीचिंग्स के ऊपर ये डिपेंडेंट है। किसकी टीचिंग्स के ऊपर? साहू महाराज, महात्मा फुले, पेरियार रामास्वामी नायकर के उसमें, ठीक है। अगली देखो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया और अगली है communist party of India Marxism Marxist, ठीक है। तो इसमें कई सारे वर्ड्स आएंगे, Marxism, Leninism, secularism, democracy, communalism, secessionism. तो इन सब का पहले हम मतलब जान लेते हैं। और ये भी देखो अगला जो आप पढ़ोगे ना सीपीआईएम <clears throat> ये वाला, इसमें भी तीन चार वर्ड है, सोशलिज्म, सेक्युलरिज्म, इंपीरियलिज्म, कम्युनलिज्म। तो इन सब का पहले हम मतलब जान लेते हैं, उसके बाद इनकी थ्योरी देख लेते हैं, ठीक है। I hope it's visible now. तो इनका मीनिंग देखो, सबसे पहले हम आते हैं सेक्युलरिज्म पे। सेक्युलरिज्म एक ऐसा बिलीव होता है कि जो रिलीजन होता है, जो धर्म होता है, उसको ना तो सोसाइटी में आना चाहिए, मतलब हावी नहीं होना चाहिए, ना एजुकेशन में ना गवर्नमेंट में, है ना। Not influence, should not influence, मतलब धर्म है कोई दिक्कत नहीं है, बट उसका असर सोसाइटी, एजुकेशन, गवर्नमेंट पे हावी नहीं पड़ना चाहिए। कम्युनलिज्म क्या होता है कि a strong sense of loyalty to the interest of one particular group, किसी एक धर्म को, किसी एक ग्रुप को बढ़ावा देना इज नोन एज कम्युनलिज्म, है ना। पूरी सोसाइटी को एज अ होल नहीं देखना, सिर्फ एक धर्म को ही सब कुछ मान लेना, और uh, सिर्फ इससे क्या होता है, दंगे फसाद हो जाते हैं बेसिकली, है ना। और उसके बाद क्या होता है, सक्सेशनिज्म। सक्सेशनिज्म इसमें क्या होता है कि हम अलग अलग नेशन बनाएंगे, अलग अलग देश बनाएंगे, एक ऐसा आइडिया आ जाना, या फिर जिस देश में अभी हम रहते हैं उससे अलग हो जाए हम, तो ये सक्सेशनिज्म में होता है। जैसे कि बहुत सारे ऐसे देश होते हैं जो अभी फिलहाल जिस देश में रहते हैं उससे छोड़ के अपना नया देश बना लेते हैं। उसके बाद कम्युनिज्म क्या होता है, ये एक ऐसा पॉलिटिकल सिस्टम होता है जहाँ पर स्टेट जो है सारी की सारी फैक्ट्रीज, फार्म्स, सर्विसेज को ओन कर लेते हैं। कि मतलब जैसे मैं हूँ, मेरी कोई ज़मीन है इफ सो, तो वो मेरी नहीं होगी, वो स्टेट ही हो जाएगी ऑटोमेटिकली, ठीक है। ये ऐसा क्यों करते हैं, ताकि सभी को इक्वली ट्रीट करें कि हमारा खुद का कुछ नहीं है, सब कुछ स्टेट का है। तो ये जो आइडिया है या फिर ये जो पॉलिटिकल सिस्टम है, इसको आप कम्युनिज्म कहते हो। कम्युनिस्ट कौन सा होता है, कम्युनिस्ट कौन होता है, the one who support communism, ठीक है। और मार्क्सिज्म क्या होता है, ये एक फिलोसफी थी, ये एक विचारधारा थी किसकी, कार्ल मार्क्स की, इनके बारे में तो आपने सुना ही होगा। और कैसी फिलोसफी थी ये, सोशल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक। इसमें क्या होता है, ये कैपिटलिज्म, ये जो विचारधारा थी कार्ल मार्क्स की, जिसको आप मार्क्सिज्म बोल रहे हो, ये कौन सी विचारधारा थी जो कि बिलीव करती थी कैपिटलिज्म पे। कैपिटलिज्म क्या होता है, ये एक ऐसा सिस्टम होता है, इकोनॉमिक सिस्टम, ये एक ऐसा पॉलिटिकल, ये एक ऐसा इकोनॉमिक सिस्टम है जहां पर बिजनेस जो है वो ओन किए जाते हैं या फिर रन किए जाते हैं प्रॉफिट के लिए by the individual, not by the state. अभी मैंने आपको एक ऊपर टर्म बताई थी कम्युनलिज्म, हाँ कम कम्युनिज्म की, ठीक है। कम्युनिज्म में क्या होता है कि किसी किसी इंडिविजुअल का कोई बिजनेस नहीं है, कोई फैक्ट्री नहीं है, कोई फार्म नहीं है, कोई सर्विस नहीं है, सब कुछ स्टेट का है। लेकिन मार्क्सिज्म कैपिटलिज्म को चाहते थे कि स्टेट का कुछ नहीं है ना, तो स्टेट का कोई लाइक फैक्ट्री है या फिर माइन है, जो जिसका है वो उसी का कहलाएगा, जिस इंडिविजुअल का है। मतलब मान लो अगर मेरी ज़मीन है तो मेरी कहलाई जाएगी, स्टेट की नहीं कहलाई जाएगी। तो मार्क्सिज्म इस कैपिटलिज्म की विचारधारा को मानते थे और इसी को हम क्या बोलते हैं, मार्क्सिज्म। अब ये लेनिन लेनिनिज्म क्या था, ये ये व्लादिमीर लेनिन ने दी थी, ये भी एक विचारधारा है। और वो कहते थे कि कम्युनिज्म को प्रैक्टिस करो। कम्युनिज्म क्या होता है, इसको, ठीक है। तो ये कम्युनिज्म को कहते थे कि इसको प्रैक्टिस करो। उसके बाद इंपीरियलिज्म क्या होता है, ये एक ऐसा सिस्टम होता है कि जो रिच और पावरफुल कंट्री होती है वो दूसरी कंट्री को या फिर दूसरी कॉलोनी को कंट्रोल करती है, ठीक है, जो ज्यादा रिच नहीं है, जो ज्यादा पावरफुल नहीं है, ठीक है। तो यानी कि अमीर जो है वो गरीब के ऊपर हावी हो गया इस टाइप से। जैसे कि ब्रिटिशर्स थे, वो पहले, जैसे कि ब्रिटिशर्स थे उन्होंने इंडिया के ऊपर राज किया था, ठीक है, इस तरीके से आप लगा सकते हो। उसके बाद सोशलिज्म क्या होता है, ये एक पॉलिटिकल आइडिया है जो कि किसके ऊपर बेस्ड होता है कि हर एक इंसान इक्वल है, है ना, and that money and property should be equally divided. इसलिए जो मनी है, जो वेल्थ है, जो इनकम है और जो प्रॉपर्टी है वो सब में इक्वली डिवाइड होनी चाहिए। तो ये कुछ बेसिक टर्म्स थी जो हमें जानना इंपॉर्टेंट है ताकि हम सीपीआई और सीपीआईएम पॉलिटिकल पार्टी को जान सकें। अब कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया दो हज़ार उन्नीस सौ पच्चीस में बनी थी, दो हज़ार बोल रही हूँ, उन्नीस सौ पच्चीस में बनी हुई थी और ये बिलीव करती थी मार्क्सिज्म और लेनिनिज्म वाली थ्योरी पे, ठीक है। सेक्युलरिज्म भी मानती थी और डेमोक्रेसी तो आपको पता ही है क्या होती है, है ना, जो गवर्नमेंट लोगों ने लोगों के द्वारा चुनी गई है। और ये कम्युनलिज्म एंड सक्सेशनिज्म को अपोज करते थे और ये पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में भी बिलीव करते थे, जिससे कि फार्मर, वर्किंग क्लास और पुअर के इंटरेस्ट जो है वो प्रोटेक्ट होते रहे, ठीक है। सो बेसिकली इसमें हम एक करेक्शन करेंगे कि ये जो यहाँ पर लिखा हुआ है कि मार्क्सिज्म ये चाहते थे कि कैपिटलिज्म आए, कि मतलब स्टेट कुछ भी ओन ना करे, सब कुछ इंडिविजुअल ओन करे, ठीक है। और वैसे ही लेनिनिज्म की भी यही कोशिश थी कि वो कम्युनलिज्म को कैपिटलिज्म पे बदले, ठीक है। सो यहाँ पर आप लिख सकते हो practice of communalism transformed into capitalism, ठीक है। सो दे बोथ वांट कि कैपिटलिज्म आए, कैपिटलिज्म मतलब कि स्टेट कुछ भी ओन ना करे, सब कुछ इंडिविजुअल ओन करे। और वो कौन सा सिस्टम था जिस जिसमें सब सारी प्रॉपर्टी स्टेट ओन करती थी, वो communism. So they both oppose communism, है ना, and they both want capitalism, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो सीपीआई है वो 1925 में आई थी। ये मार्क्सिज्म एंड लेनिनिज्म की बातों से सहमत थी, फिलोसफी से। सेक्युलरिज्म एंड डेमोक्रेसी को ये चाहती थी, कम्युनलिज्म और सक्सेशनिज्म ये नहीं चाहती थी। और ये पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में बिलीव करती थी जो कि फार्मर, वर्किंग क्लास और पुअर के इंटरेस्ट को मतलब प्रमोट करे या फिर प्रोटेक्ट करे। अब सीपीआईएम कैसे बनी? सीपीआईएम जो है वो जब कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया जो कि 1964 में बनी थी, जब वो स्प्लिट हो गई थी तब communist party of India Marxist आई थी, ठीक है। सो यहाँ पर ये मार्क्सिज्म लेनिनिज्म पे ही बिलीव करती थी, सोशलिज्म सेकुलरिज्म डेमोक्रेसी को प्रमोट करती थी। इंपीरियलिज्म क्या होता है? इंपीरियलिज्म इज, ये दो वर्ड मैंने आपको बताए नहीं थे, इंपीरियलिज्म, हाँ इंपीरियलिज्म मैंने आपको बता दिया था। इंपीरियलिज्म और कम्युनलिज्म को ये अपोज करती थी और ये सपोर्ट करती थी फार्मर्स को, एग्रीकल्चर लेबर को और इंटेलिजेंस। सो इंटेलिजेंसिया का क्या मतलब होता है? Highly educated people as a group, ठीक है। तो ये हो गया। अब एनसीपी देखो, नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी, अब ये जो है कब फॉर्म हुई थी? मई 25 1999 बाय शरद पवार, पीए संगमा और तारिक अनवर। जब इन्हें कांग्रेस पार्टी से निकाल दिया गया था तब उन्होंने नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी बनाई थी। ये महाराष्ट्र में इनकी मेजर सपोर्ट है, ये सपोर्ट करती है डेमोक्रेसी को, गांधीयन सेक्युलरिज्म को, इक्विटी को, सोशल जस्टिस को और फेडरलिज्म को। ये सारी टर्म्स मैंने आपको पहले ही पढ़ा दी है। इंडियन नेशनल कांग्रेस कौन सी होती है ये तो सबको पता ही है, 1985 में फाउंड हुई थी और इंडिपेंडेंस के बाद इंडिया में यही पार्टी चलती आई थी। और पहले जब 5 इलेक्शन हुए थे तब कांग्रेस ही पूरे कंट्री के पॉलिटिक्स को संभालती थी। अब हम बात करेंगे रीजनल पार्टी की, तो इसमें आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है क्योंकि स्टेट पार्टी मैंने आपको बता ही दिया क्या होता है। तो स्टेट पार्टी और रीज स्टेट पार्टी का ही दूसरा नाम रीजनल पार्टी होता है, ठीक है। अब जितनी हमने 7 नेशनल पार्टीज पढ़ी उसके अलावा जितनी भी पार्टीज हैं वो सारी की सारी आपकी स्टेट पार्टी कहलाती हैं और नेशनल इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के साथ ये रजिस्टर है और इसको आप रीजनल पार्टी भी बोलते हो, ठीक है। कोalition गवर्नमेंट क्या होती है? जब किसी एक पार्टी को मतलब क्लीन तरीके से या फिर क्लियर तरीके से इलेक्शन में मेजॉरिटी नहीं मिल पाती है, टाई टाई हो जाता है, तो अब किसी ना किसी को तो गवर्नमेंट बनानी पड़ेगी ना, तो वो कोलैबोरेट कर लेते हैं दूसरी पार्टीज के साथ ताकि वो गवर्नमेंट बना सके, उसको हम कोलिएशन गवर्नमेंट कहते हैं। और सेंट्रल इंडिया में इंडिया की बहुत लॉन्ग हिस्ट्री है कोलिएशन गवर्नमेंट की, बहुत सारे गवर्नमेंट या फिर पार्टी साथ में आके अभी भी सरकार बनाते रहते हैं। और ये कब से इनकी हिस्ट्री कोलिएशन गवर्नमेंट की? 1989 से लेकर 2014 तक, ठीक है। अब क्या रोल है कोलिएशन गवर्नमेंट का इंडियन डेमोक्रेसी में? रीजनल पार्टी जो होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कोलिएशन गवर्नमेंट में। रीजनल पार्टी मतलब कि स्टेट पार्टी, और स्टेट पार्टी कोलिएशन गवर्नमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। क्यों? क्योंकि डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करती है, ठीक है। कोलिएशन गवर्नमेंट अब मोस्टली इस कोलिएशन गवर्नमेंट के अंदर नेशनल भी मिली होती है, स्टेट पार्टी भी मिली होती है, तो इनको बहुत सभी का सुनना पड़ता है, स्टेट पार्टीज का भी सुनना पड़ता है और नेशनल का भी देखना होता है, तो इसलिए हर जगह की आवाज़ें इनको सुननी पड़ती है, हर जगह के मैटर इनको सॉल्व करने पड़ते हैं कोलिएशन गवर्नमेंट को। और सेंट्रल गवर्नमेंट को अब सारे एरियाज की वॉइसेस को लिसन करना पड़ेगा क्योंकि कोलिएशन गवर्नमेंट है इस तरीके से। अब political parties के कुछ चैलेंजेस हैं।
पहला है lack of internal democracy, dynastic succession is second, third ये भी इंपॉर्टेंट है, ये पक्का आएगा लॉन्ग क्वेश्चन आंसर में। थर्ड है growing influence of money and muscle power, and fourth is lack of meaningful choice. अब यहाँ पर देखो एक एक पॉइंट को हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला पॉइंट क्या है, लैक ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी। इसमें क्या होता है कि यहाँ पर जो पार्टी होती है उसमें सारी पावर जो है टॉप लीडर्स को होती है, ठीक है। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर या पार्टी के अंदर मीटिंग्स नहीं होती, कोई भी रजिस्टर बना के नहीं रखता कि हमारी पार्टी में कौन-कौन से मेंबर्स है वगैरह वगैरह। कोई पार्टी के खुद के अंदर इलेक्शन नहीं होते। ऑर्डिनरी जो मेंबर होते हैं उनको तो पार्टी के अंदर क्या चल रहा है उसकी कोई इन्फॉर्मेशन ही नहीं होती। और अगर मान लो किसी ने पार्टी के साथ मतलब कुछ सजेशन दे दिया या फिर अगर उसने कहा कि नहीं हम ऐसे हमें ऐसे नहीं करना चाहिए, तो उसको पार्टी से ही निकाल देते हैं, ठीक है। अगला लैक देखो, डायनेस्टिक सक्सेशन। अब इसमें क्या होता है कि जो लीडर्स होते हैं टॉप पोजीशन पे, उनके पास ये अनफेयर एडवांटेज होता है कि वो अपनी फैमिली या फिर अपने किसी नोन फ्रेंड को लीडर बना देते हैं। ऐसा नहीं होता कि 25 सालों से 30 सालों से जो लोग इनकी पार्टी में काम कर रहे हैं उन्हीं को किसी को एक टॉप लीडर बनाए, ये जिनको मन करता है उन्हीं को बना देते हैं, ठीक है। ये डेमोक्रेसी के लिए भी बैड है और ये चीज़ जो है पूरे वर्ल्ड में देखी जा सकती है। Money and muscle power, election के टाइम पे ये चीज़ तो बहुत अच्छे से दिख जाती है। जिन लोगों के पास पैसा होता है उन्हीं को नॉमिनेट किया जाता है और जो बहुत अमीर लोग हैं, कंपनीज हैं, who give fund, जो फंड देते हैं वो ही पूरे पॉलिटिक्स के ऊपर राज करते हैं, ठीक है, इस तरीके से। और मीनिंगफुल चॉइस का क्या मतलब होता है कि जैसे 750 पार्टी तो हम बोलते हैं कि हमारी इंडिया में 750 पार्टी रजिस्टर है, लेकिन उन 750 पार्टी की जो आइडियोलॉजी है ना उनके अंदर इतना कुछ फर्क है नहीं, ठीक है। जैसे कि लेबर पार्टी है और एक कंजर्वेटिव पार्टी ऑफ ब्रिटेन है, है ना, तो they only differ on the details of implementation rather than fundamental principles. तो ये बेसिकली इनके जो फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हैं वो ज़्यादा मायने नहीं रखते, मतलब वो ऑलमोस्ट सेम ही है इनके प्रिंसिपल्स, बस इम्प्लीमेंटेशन अलग-अलग हुआ है इस तरीके से। तो यानी कि जितने भी इंडिया में पार्टीज बनी है उनमें ज़्यादा डिफरेंस हमें देखने को नहीं मिलता, ठीक है। अब पार्टीज को सुधारा कैसे जा सकता है, क्या-क्या उनकी कमियों को हम कैसे सुधार सकते हैं। अभी कुछ रिसेंटली एफर्ट्स हुए जैसे कि एंटी डिफेक्शन लॉ। इसमें क्या होता है कि अगर कोई भी एमपी, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या फिर member of legislative assembly MLA एक पार्टी को छोड़ के दूसरी पार्टी में जाता है तो उसको पनिशमेंट मिलेगी, है ना। अब एफिडेविट फाइल करना पड़ेगा लोगों को कि जैसे कोई भी इंसान Political Party में आता है तो उसे अपना एफिडेविट, एफिडेविट ऑफिसर को देना पड़ता है कि ये मेरी प्रॉपर्टी डिटेल्स हैं और ये मेरी क्रिमिनल बैकग्राउंड है, अगर कोई हो तो।
और उन्हें आईटी रिटर्न्स अपने शो करने होते हैं। और फ्यूचर के लिए क्या क्या सजेशन हो सकते हैं कि जितने भी मेंबर्स हैं उनका रिकॉर्ड बनाओ, ठीक है। वुमेन के लिए हर पार्टी में सीट को रिजर्व करो। जो स्टेट फंडिंग होती है उन्हें स्टेट स्टेट्स को फंड करना चाहिए इलेक्शन के लिए, और पीपल पार्टिसिपेंट्स को इंक्रीज करना चाहिए, है ना। How can common man help in improvement of political party. अब एक आम इंसान पॉलिटिकल पार्टी को कैसे इंप्रूव करेगा ये भी तो देखो। सबसे ज़्यादा पब्लिक पार्टिसिपेशन करे, पॉलिटिकल पार्टीज के ऊपर प्रेशर डाले, अगर कोई कैंडिडेट क्रिमिनल बैकग्राउंड से उस पर्टिकुलर पार्टी में तो उसको हराया जाए और जिसकी क्लीन इमेज है उसको प्रमोट किया जाए। डिफेक्शन क्या होता है कि अगर एक पार्टी से दूसरी पार्टी बदल ली तो वो डिफेक्शन हो जाता है। एफिडेविट क्या होता है, ये एक साइन डॉक्यूमेंट होता है, ठीक है। एक ऑफिसर को हमें ये एफिडेविट सबमिट करना होता है, वो हमारे पर्सनल इंफॉर्मेशन के रिगार्डिंग एक पक्का सबूत हो जाता है कि हम जो कह रहे हैं वो सच कह रहे हैं। और स्टेट फंडिंग ऑफ इलेक्शन का क्या मतलब होता है कि गवर्नमेंट को पार्टीज को पैसा देना चाहिए ताकि वो अपने इलेक्शन के खर्चे निकाल लें, ठीक है। तो इस तरीके से इतना ज़्यादा मुश्किल चैप्टर नहीं है, बस थोड़ा ये आपको सीपीआई और सीपीआईएम थोड़ा सा अच्छे से याद करना पड़ेगा। और इसमें अलग अलग पार्टीज़ के बारे में, स्टेट और नेशनल पार्टी का भी इम्पोर्टेंट है, है ना। और जो पार्टी सिस्टम है उसमें वन वन मार्कर के आ सकता है, पॉलिटिकल पार्टी क्या होती है। और ये जो लास्ट में मैंने आपको पढ़ाया कि क्या क्या कमियां हैं पॉलिटिकल पार्टीज में और उनको कैसे सुधारा जाए, वो तो पक्के से पक्के याद करके जाना, ठीक है। तो इसी के साथ साथ इंस्टाग्राम टेलीग्राम पे ज़रूर फॉलो कीजिएगा फॉर डाउट्स एंड नोट्स, ठीक है। और ये पूरी वीडियो आई होप आपको अच्छी लगी होगी, समझ में भी आई होगी। So if you like the video and the explanation then please like, share, comment and subscribe the channel. Thank you so much.